फिर उसके अलावा Meetings होती हैं हमारी स्टेटस अपडेट की। स्टेटस अपडेट वाली तो कुछ ज़्यादा होती है ना। हमारे कल्चर में मोस्टली Meetings होती ही स्टेटस अपडेट की हैं। जो पिछले टास्क हैं उनका क्या स्टेटस है और थोड़े बहुत अगले टास्क और फिर उनकी स्टेटस अपडेट। फिर होती है हमारी, इसको ये रूटीन का हमारा काम है। फिर हमारी एक होती है वन टू वन मीटिंग, जो हम किसी एक साहब से करते हैं। यूजली हम लोग ये Meetings नहीं करते, फॉर्मल मीटिंग होती हुई है ऑर्गेनाइजेशन कल्चर में जो कि फॉर्मल हो, जिसमें ऑफिस की या काम की कोई बात हो रही हो। तो वन टू वन मीटिंग जो है वो होती है कि लेट से आप परचेज मैनेजर के पास गए, आपको उसे के काम है, आपसे बात करें, उससे करते हैं। उसके अलावा प्रॉब्लम सॉल्विंग की मीटिंग होती है आपकी, वो कहते हैं लेट्स गेट सीरियस, इसे कहा जाता है कि जी अब प्रॉब्लम एक आ गई है तो अब सीरियस होना है। फिर एक है हमारी कि आप एक ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग ब्रेनस्टॉर्मिंग की तरफ जाते हैं, वो इनोवेशन है आपकी। फिर आप जो है ना कोई टीम बिल्डिंग के ऊपर करते हैं तो वो सोशलाइजेशन के टाइप की Meetings होती हैं। फिर आपकी कोई वर्कशॉप्स वगैरह, Trainings वगैरह करवाते हैं आप दूसरों को, जो चीज़ें आपने सीखी हैं, जिस तरह आज ये लेक्चर में आप सीखेंगे तो आप जाके लोगों को आगे बताएंगे, तो वो आपकी एज ए टीचर जो है वो Meetings होंगी। उनकी खूबसूरती तब आती है कि जिसमें एजेंडा डिफाइंड हो आपका पहले से। जिस तरह हमने अभी एक एक्टिविटी की थी कि हमने कैलेंडर के ऊपर उसको स्केड्यूल किया था और उसमें एजेंडा लिखा था हम किस वजह से मिलना चाह रहे हैं, ठीक है। उसका हमने टाइम प्लान कर लिया था, एजेंडा लिख दिया तो वो टू द पॉइंट हो गई, फोकस्ड हो गई, और उसका टाइम हमने एंड टाइम पे लिखा तो वो टाइम बाउंड होगी कि इतने से इतने बजे हमारी ये मीटिंग होगी। और हम ऐसा कुछ लिखते हैं जिसको हम मीटिंग इनवाइट भेज रहे हैं वो समझ सके कि ये आम, क्या कहना चाह रहे हैं, किस तरह मीटिंग है। अगर लेट से आपकी मीटिंग है उससे प्रेस पार्ट के ऊपर कोई इम्प्रूवमेंट प्लान की है, तो आप अगर उसमें लिख दें कि इम्प्रूवमेंट प्लान, तो उसको नहीं समझ आएगा कि ये प्रेस पार्ट है या किस चीज़ के इम्प्रूवमेंट प्लान का, कौन से इम्प्रूवमेंट इम्प्रूवमेंट प्लान्स की तो मल्टीपल टाइप्स हो सकती है ना, तो किसकी बात कर रहे हैं तो वो उसको नहीं क्लियर हो पाएगा। तो आपने उसको ऐसा बनाना है कि सबको समझ आए उस बात की, उनका कोई कंक्लूजन होना चाहिए और उसका कोई ट्रैकर होना चाहिए। मीटिंग स्केड्यूल का हमने कर लिया है। अभी हम हमारे शुरू से जो अभी तक बात हुई है वो हो रही है मेंटेनेंस को टास्क कौन कौन से करने पड़ते हैं। जिस तरह हमने पहले सीखा कि टास्क होते क्या हैं, उनको बनाते कैसे हैं, उनको ट्रैक किस तरह करते हैं, असाइन किस तरह करते हैं। फिर टास्क से रिलेटेड हमारा टाइम मैनेजमेंट था, हमने टाइम मैनेजमेंट सीखी। फिर हमने एग्जीक्यूशंस हमारी किस किस्म की हमने वो की। अब हमारा एक और इम्पोर्टेंट काम है जो मेंटेनेंस वाले करते हैं, वो है इन्वेंट्री। कभी ऐसा कोई हुआ कि आपका ब्रेकडाउन आया और आपके पास पार्ट नहीं है?
हो जाता है।
ऐसा होता है ना? तो उस केस में क्या होता है, सबसे पहले आप किसको ब्लेम करते हैं? स्टोर वाले को जाता है या जो मैनेजर है उसको कहते हैं?
डिमांड है तो।
डिले हो गया।
उसमें भी मैनेजर से पूछा जाता है आपने फॉलोअप क्यों नहीं किया। ऐसे ही है। एंड में जिम्मेदार निकलता कौन है?
जिसने डिमांड किया।
जिसने डिमांड किया, जिस बेचारे ने डिमांड किया एक्चुअली। तो इन्वेंट्री, और जिस तरह आपसे पहले सवाल है तो आप लोग स्टोर में कितनी दफ़ा जाते हैं या स्टोर का ऑडिट करते हैं? आपने कहा स्टोर के ऑडिट हम नहीं करते हैं। तो स्टोर का ऑडिट इसलिए करना ज़रूरी है कि आपकी डिमांड आप फोरसी कर रहे हैं कि मशीन का कौन कौन सा पार्ट कब कब फेल होना है, स्टोर वाले को नहीं पता, वो बेचारा तो वैसे ही बैठा हुआ है ना। तो आपने जब ऑडिट करेंगे अपनी करंट रिक्वायरमेंट कंजम्पशन के हवाले से, यहाँ देखेंगे उसके मिन मैक्स लेवल क्या, मिन मैक्स लेवल क्या होता है? एक होता है जिस पे ऑर्डर होना होता है, एक ऑर्डरिंग लेवल होता है, ऑर्डर लेवल से एक लास्ट होता है कि जहाँ पे अलार्म रेज हो जाता है कि इन्वेंट्री से नीचे चला गया, फ़ौरन से हो जाना चाहिए, उसकी प्रायोरिटी वैसे से मैक्सिमम होता है, इससे ज़्यादा आप ऑर्डर नहीं करना। तो मिन मैक्स जो लेवल्स हैं वो कितनी दफ़ा साल में हम रिव्यू करते हैं? नहीं करते ना रिव्यू?
लेकिन वो एक दफ़ा बनवा चुके हम अपनी रिक्वायरमेंट है जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो उसका मिन मैक्स बनवा लेते हैं।
जी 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 जी, वो प्रॉब्लम जब आता है और वो प्रॉब्लम बहुत सवेयर हो जाता है फिर हम करते हैं, अदरवाइज अदरवाइज
जिनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। फिर हम करते हैं। अदरवाइज ये है कि उसका तो मिन मैक्स में वो मेंटेन है कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिस तरह ऑयल है हमारे कि ऑयल तो वो उनकी मतलब प्रॉपर्टीज़ भी केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी फिर डिस्टर्ब होंगी अगर उन पर मिन मैक्स बनवा लें।
मैं आपको एक बात बताता हूँ, मिन मैक्स आप बनाते हैं कि जो आपके ब्रेकडाउन्स आ रहे होते हैं या आपके फेलियर्स का ट्रेंड है या सीबीएम की जो रिपोर्ट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी से मिन मैक्स चेंज होते हैं, specially for the critical parts. अभी उसकी भी डिस्कस करेंगे। अच्छा, राइट स्टॉक क्या होता है? डेड स्टॉक कोई सुना है किसी ने कभी नाम?
स्लो मूविंग आइटम तो
जी बिल्कुल ऐसा ही है, इससे ज़्यादा थोड़ी सी एक बेहतर टर्म है उसके लिए। आ, कोई लास्ट रो में से बताना चाहेगा डेड स्टॉक क्या होता है?
कोई डिप्लीट हो गया हो आइटम जो प्लांट में इस्तेमाल ना हो रहा हो।
जिसकी कंजम्पशन तीन साल से ज़्यादा हो जाए या मतलब बिल्कुल ज़ीरो हो जाए, वो डेड तीन साल किसी इंडस्ट्री में होता है, किसी में पाँच साल होता है, बट उसे हम डेड स्टॉक कहते हैं। वो डेड स्टॉक क्यों बनता है? डेड स्टॉक इसलिए बनता है कि पार्ट चेंज हो जाता है, उसका चेंज मैनेजमेंट या मैनेजमेंट ऑफ चेंज का प्रोसेस नहीं किया जाता। तो राइट स्टॉक से मुराद है कि स्टॉक सिर्फ उसी चीज़ का उतना मेंटेन किया जाए जो आपको उसका डेटा बता रहा है कि इतनी रिक्वायरमेंट है।
लेकिन सर इसमें एक और चीज़ भी है ना वो फेलियर नहीं हुआ।
ज़्यादा
थ्री ईयर उसको रिन्यूअल हो गया।
उनकी एक स्पेशल कैटेगरी बन जाती है कि ये लेट से एक आपकी मशीन का बड़ा पार्ट है जो कि सॉलिड बॉडी है, उसने ख़राब नहीं है, वो शायद दस साल बाद जाके वेयर हो, लेकिन आप उसे निकाल नहीं सकते अपने सिस्टम से।
जी ठीक।
आपने उसे रखना होता है कि हमारे एसेट का पार्ट है, इसे हम नहीं करते, ये डेड स्टॉक में नहीं आता, वो डेड स्टॉक में नहीं, डेड स्टॉक में नहीं आता।
स्टॉक में नहीं आता।
डेड स्टॉक में वो चीज़ें आती हैं कि जो अब ज़रूरत नहीं है, जिसको कंपनी एक्सपोज कर सके, बस डिस्पोज ऑफ कर सके।
मतलब वो पार्ट वो मशीनिंग पार्ट चेंज हो गया उसके अल्टरनेट जो वहाँ पे जो
जी। अच्छा, राइट प्लेस पे क्या है? राइट प्लेस से ये है कि ब्रेकडाउन आपका आ गया तो आप पार्ट किस तरह ढूंढते हैं कि ये पार्ट कहाँ से मिलेगा, कौन देखता है उसको?
सब इन्वेंट्री स्टोर के सब इन्वेंट्री
स्टोर की सब इन्वेंट्री से। अच्छा, एक बात आपने सोच के बतानी है सबने बड़ी कि आपका ब्रेकडाउन आया, पता लग गया ये पार्ट चाहिए, वो पार्ट पता लगने से आपके पास आने में कौन-कौन से स्टेप्स आते हैं और उसमें तकरीबन कितना टाइम लग जाता है?
एलोकेशन करनी उसकी।
ढूंढना होता है,
नहीं। एलोकेशन करते हैं स्टोर वालों को पता होता है ये आइटम कहाँ पे रखी हुई है वो देख।
पहले वो स्टोर के पास जाता है।
हम अपने ई से चेक करते हैं।
आप पहले अपने मतलब मशीन पे काम कर रहे हैं, आप अपने एआरपी पे आएंगे, पता लगने के बाद पहला स्टेप हो गया, आप अपने एआरपी पे आएंगे।
हाँ जी।
कितनी दूर होता है? यूजली करीब होता है।
करीब ही है स्टोर साथ में इधर। तो एम आई देते हैं वर्क आर्डर बनाते हैं तो स्टोर वालों को पता होता है ये आइटम हमारी किस कहाँ पे रखी हुई है।
इशुएंस तक अगर स्टोर में अवेलेबल है तो टोटल कितना टाइम लगता है? पाँच मिनट लगते हैं, दस मिनट लगते हैं, दस मिनट।
पाँच से दस मिनट दस मिनट।
दस मिनट आपके ब्रेकडाउन टाइम में ऐड हो गया। और लेट से अगर महीने के आपके बीस ब्रेकडाउन है तो कितने हो गए? दो सौ मिनट सिर्फ हमारे आने में ज़ाया हो गए। और अगर वो राइट प्लेस पे पड़ा भी ना हो, उसकी जो बिन है वो वहाँ पे ना पड़ा, पड़ा स्टोर में हुआ है बट वहाँ पे नहीं पड़ा हुआ जहाँ पे पड़ना, इसलिए ऑडिट करते हैं कि बिन्स में सारी चीज़ें टैग्ड हैं या नहीं हैं, या हो सकता है बिन में पड़ा हो बट उस बिन का टैग ना हो प्रॉपर, सिस्टम में ना रजिस्टर्ड हो, वैसे हो। तो इस तरह के मसले होते हैं अगर आप स्टॉक को राइट प्लेस पे नहीं रखेंगे। राइट टाइम क्या है? जब ज़रूरत हो तब अवेलेबल हो, वही मिनिमम मैक्सिमम लेवल से निकलेगा। और राइट कॉस्ट क्या है? ये काम में क्या किसी इंजीनियर की इन्वॉल्वमेंट है राइट कॉस्ट में? उस तरह वाली इन्वॉल्वमेंट नहीं, वो जो कहा जाता है, वैसे इन्वॉल्वमेंट होती है किसी की,
जस्ट रिपोर्ट जाती है जिसमें वो बजट मांगते हैं कि आपका इतना मेंटेनेंस का वन ईयर फाइनेंशियल ईयर का बजट कितना है, वो भी जस्ट ये
जस्ट ये जाती है।
वो तो रिपोर्ट
जाती है, वरना इन्वॉल्वमेंट है जिस तरह।
आप कंपनी के, आपने समटाइम्स किया होगा कि एनर्जी पे कोई काम करे, एक लेट से मोटर लगी हुई है, वो ओवर कैपेसिटी लगी हुई है और एक इंजीनियर उसको लेट से ट्रेस कर लेता है और वो उसको चेंज करवा देता है after some change management system, तो क्या होगा कि वो आपकी कॉस्ट कम हो जाएगी।
कम।
चेंज मैनेजमेंट का किसी ने नाम सुना? चेंज मैनेजमेंट होती है कि अगर एक मोटर में एक बेरिंग लगा हुआ है, उस बेरिंग का अगर same number, same size, same supplier से आ रहा है, जो भी उसके चेंज के क्राइटेरिया डिफाइंड है, अगर तो वो सेम है बिल्कुल, तो वो तो स्टोर से इशू होगा या मार्केट से आएगा और लग जाएगा। अगर उसमें ज़रा सा भी फ़र्क है, इवन के सील का चेंज है या उसका सप्लायर चेंज हो रहा है, कुछ भी चेंज हो रहा है, तो उसकी एक कमेटी बैठती है, जितने भी एम एन सीज उनमें कल्चर है, उसकी कमेटी बैठती है, उसके सारे प्रोज एंड कॉन्स देखते हैं, इन्वेंट्री देखते हुए, उसकी कॉस्ट देखते हुए, उसका इम्पैक्ट देखते हुए, उसकी आर ओ आई देखते हुए, उसमें इम्प्रूवमेंट जो होती है वो उसका पूरा एक केस स्टडी करती है, करने के बाद अप्रूव करती है और फिर वो पार्ट चेंज होता है। या अगर इमरजेंसी में चेंज कर दिया जाए तो भी वो चेंज मैनेजमेंट के प्रोसेस से गुजरता है। इससे फ़ायदा क्या होता है, हमारी डेड इन्वेंट्री नहीं बनती या बहुत कम बनती है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, एक आज पार्ट लग रहा है, चेंज करवा दिया, आपने बैठे बैठे डिसीजन किया कि जी चेंज हो जाए, आज से ना ये वाला लेना है। आप नहीं देखते कि स्टोर में कितना पड़ा हुआ है, कंपनी को इससे मेरे डिसीजन से नुकसान कितना होगा। या समटाइम्स ऐसा भी हो जाता है कि आपने एक डिसीजन ले लिया, बाद में पता लगा ये सही डिसीजन नहीं था, बहुत दफ़ा होता है।
लेकिन यह कि अगर वो चीज़ जिस तरह हमने एक पार्ट चेंज किया हुआ टर्बो चार्जर, तो हमने एफिशिएंसी को देखा कि अगर इलेक्ट्रिक लोड उस पर हम जनरेशन टू पॉइंट फाइव मेगावाट या थ्री मेगावाट कर सकते हैं, अगर ये वाला लगाएंगे तो उसमें फोर मेगावाट तक जा सकते हैं।
पर कोई फॉर्मल मीटिंग फॉर्म नहीं है ना, कोई फॉर्मल ऐसी कमेटी नहीं है आपकी जो कि देख रही है कि अच्छा ये है कम, और उसका कहीं पे लॉग नहीं है कि आपने ये चेंज किया था। इससे क्या होता है कि फ़ाइल जब हम खोलते हैं पता लगता है उसमें जो ओ ई एम ने रिकमेंड किया था, पता नहीं कहाँ से कहाँ उसने एक छोटी सी कश्ती की हुई थी, हमने वो उसको बहरी जहाज़ से जहाज़ बना लिया हुआ है। वो ऐसा बहुत दफ़ा होता है कि आपका डाटा, क्योंकि हम डॉक्यूमेंटेशन का तो हमें शौक है नहीं, ना हम पढ़ते हैं ना हम मेंटेन करते हैं उसको, तो इस तरह से इस तरह प्रॉब्लम आ जाते हैं फिर। अच्छा, वेंडर्स का जिस तरह स्टार्ट में भी बात हुई थी कि आपने ना जितने ज़्यादा वेंडर्स आपके पास आएंगे ना पूरे पाकिस्तान से, जितने ज़्यादा वेंडर्स आप बुला सकते हैं या आप अपने टाइम को मैनेज करते हुए एंगेज कर सकते हैं, आपको करने चाहिए। क्योंकि जब भी कोई वेंडर आता है, आपने देखा होगा वो कुछ आपको समझा के जाता है। समझने के लिए लोगों को बुलाना है, वो आएंगे, अपनी अपनी टेक्नोलॉजी हर बंदा समझाएगा, आप उसे दो घंटे कहेंगे वो आपको ट्रेन करेगा, चार घंटे कहेंगे, डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए वेंडर्स को बुलाएंगे तो वो आपको साइंस, उससे आप बहुत ज़्यादा सीखेंगे। एक तो आपको पता होगा कौन सी चीज़ कहाँ से मिलनी है, फिर दूसरा होगा कि जो आपके पास बार बार आ रहा है आप उसको काम देते हैं तो वो ज़्यादा आएगा, ज़्यादा सपोर्ट करेगा। तो कोई ऐसा टाइम होगा ना कि अगर लेट से वो चीज़ वो सप्लाई भी नहीं करता, आप उसको कॉल करते हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए, वो सम हो कहीं ना कहीं से कोई दुकान खुलवा के रात को लेकर आके आपको दे देगा। ये होता है वेंडर्स का फ़ायदा, और इससे ब्रेकडाउन्स के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ता है। अभी वेंडर प्रोसेस क्या आपका, आपके वेंडर परचेज के पास जाता है, आपके पास इंफॉर्मेशन आती है या वो भी नहीं आती,
पच्चीस वो भी नहीं आती है।
इंडिविजुअली आती है।
लेकिन आती हैं पावर के पावर प्लांट के ज़्यादा पावर सिस्टम है।
वो आपको रेफ़र करते हैं?
और अगर ये चीज़ ये नहीं मिल रही ना जो आपने लिखी है, डिमांड की है, तो उसका अल्टरनेट ये है, तो उसको वेरीफाई कर लें, ये इस तरह की जाती है।
नहीं, लेट से एक नया वेंडर आया, वो कहता है जी मैं आपके मेंटेनेंस डिपार्टमेंट से मिलना चाहता हूँ, क्या आपके परचेज वाले मिलने देंगे?
नहीं, वो हमें वही जो टाइम लेता है हमसे, फिर वो।
टाइम लेता है, आपको उसका लिटरेचर वगैरह सेंड कर देंगे, फिर आप उससे मिलते हैं और फिर आप उससे रिकमेंड करते हैं। तो ये वाला काम आपने बहुत ज़्यादा करना है। उसके अलावा वेंडर्स वो हैं जो कि ब्रेकडाउन को सेव करने में बहुत बड़ा किरदार अदा करते हैं, तो आपने वेंडर के ऑडिट्स भी करने होते हैं, स्पेशली वो जो कि आपको कोई चीज़ फैब्रिकेट करके दे रहे हैं। अगर आपका इन हाउस फैब्रिकेशन नहीं है तो, तो आपने उनकी फैसिलिटीज़ कर देखनी है या उनकी देखना है कि वो स्टॉक ऑलरेडी उनके पास है भी या नहीं है। परचेज वाले नहीं करते होते यूजुअली, वेंडर्स के पास नहीं जाते।
जो अच्छी कंपनीज है वो वेंडर्स के ऑडिट करती हैं, उनके पास जाते हैं, देखते हैं कि वो उनको क्या प्रॉब्लम्स हैं, इवन के वो उनके प्रॉब्लम्स पे उनका ख्याल भी रखते हैं, मतलब समटाइम्स पे भी करते हैं कि आपको ये प्रॉब्लम आया है, कोई आफत आई थी, वो पे करते हैं ताकि आप वापस रिस्टोर हो, क्योंकि अल्टीमेटली वो कंपनी के ओवरऑल गोल को सपोर्ट करने के लिए काम कर रहे हैं। और फिर आप एक वेंडर एवेल्यूएशन प्रोसेस होता है कि जिसमें किया जाता है कि ये वेंडर जो है वो इसकी कैसी है, इसके कितना रिस्पांस है, किन लोगों के साथ इसने काम किया है, इसका प्रोफेशनल एटीट्यूड कैसा है, कमिटमेंट का कैसा है, टाइम पे डिलीवरी देता है या नहीं देता, कॉस्ट इसकी कैसी होती है, मार्जिन कैसे रखता है, इस तरह के और टैक्स वगैरह से रिलेटेड उसके करते हैं और वेंडर की एवेल्यूशन होनी चाहिए। और अगर वो नहीं देता तो कभी पेनल्टी डाली है आपने, टाइम पे नहीं देता तो
नहीं, वो फिर शिफ्ट हो जाते हैं।
शिफ्ट दूसरे वेंडर्स पे चले जाते हैं, ठीक है, ये भी अच्छी पेनल्टी है। उसके बाद होता ये है कि आप ना एनुअल कॉन्ट्रैक्ट्स कर लेते हैं। मैंने शायद यहाँ पे भी महसूस किया, शायद ऐसा ना हो, बट हो सकता है मेरी ऐसी फीलिंग हो। एक चीज़ है, लेट से एक बेरिंग लगना है और उसकी अप्रूवल जीएम के पास जा रही होती है, हमें ये चाहिए, हाई ये हाइड्रोलिक जैक चाहिए, चाहिए, तो इसका मतलब है हम अपने जो मैनेजमेंट है उसका भी काम बढ़ा रहे हैं। हर छोटी से छोटी चीज़ का उसके पास अप्रूवल जाता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। होना ऐसा चाहिए कि आपके पास एक, अगर मैनेजमेंट ऑफ चेंज का सिस्टम आप ले आएंगे इंशाल्लाह ये सीखने के बाद, तो आप उसका एक चेंज का प्रोसेस बना लेंगे और एक और पॉलिसी साथ बनाएंगे कि अगर चेंज नहीं है, सेम है और ऑर्डर लेवल के अंदर ही आ रहा है, तो मैनेजमेंट से अप्रूवल नहीं होगी, ताकि वो चीज़ उनके पास डिले ना हो। अब मैं, जो मैनेजमेंट है वो तो चीज़ों को फ़ौरन से साइन करके आगे कर देती है ना, फ़ौरन से आगे कर देती है,
नहीं, पहले सॉरी देख लेते हैं, चेक करते हैं, चेक करते हैं, वो देख लेते हैं।
पड़ा रहता है, पड़ा रहता है। हमारे पास भी जिस तरह चीज़ें डॉक्यूमेंट्स पड़े रहते हैं, हम रोकी रखते हैं, इसी तरह मैनेजमेंट भी रोकी रखती है। तो उससे क्या होता है, हमारे कामों में बहुत ज़्यादा डिले आता है। फिर हर बंदा मैनेजर है, परचेज़ वाला अलहदा टाइम लेगा, फाइनेंस वाला अलहदा टाइम लेगा, करते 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 जो पार्ट दस दिन में चाहिए वो कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप में से आप किसी एक रेस्टोरेंट के मालिक हैं और आपने आ, किसी एक को डेलीगेट की हुई है जॉब कि जो मटेरियल डेली का आता है वो आप मैनेज करेंगे, तो क्या आप ऐसा नहीं करेंगे कि उसे कहेंगे कि अच्छा ये रोटी का बजट है, ये लेट से चिकन का बजट है, ये इस चीज़ का बजट है, इतने में आप फैसला कर सकते हो, अगर इसके ज़्यादा होगा तो वो मेरे पास अप्रूवल। इससे क्या होगा कि सारी की सारी अप्रूवल आने की बजाय सिर्फ वो आएंगी जो जो चेंज है, जिसमें चेंज है, जिसमें कुछ ज़्यादा है, जो चीज़ नोट करने वाली है।
पार्शल है।
मेंटेनेंस में भी ऐसा होना चाहिए।
फिर एक और क्या करते हैं, जिस तरह एस के एफ है आपके पास, बहुत सी कंपनीज ने ऐसे किया हुआ है, एस के एफ और इससे रिलेटेड जितने भी वेंडर्स हैं उनके पास अपने स्टॉक रखवाए हैं, बजाय कि वो अपने पास स्टॉक रखें। उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है कि हम आपसे साल के कंजम्पशन को देखते हुए कि हम आपसे साल का ये पार्ट इतना लेंगे और उतना ही लेते हैं या उससे ज़्यादा भी ले लेते हैं। उससे क्या होता है कि आप अपने पास इन्वेंट्री नहीं रखते, चेंज करने पे फिर आपको कॉस्ट लॉस नहीं आता, और इन्वेंट्री मैनेजमेंट की भी एक कॉस्ट होती है। अच्छा, डेटा की वैसे क्या इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में?
एनालिसिस के लिए।
नहीं, ओवरऑल हमारी लाइफ में डेटा की क्या वैल्यू है? हम डेटा से क्या करते हैं, हम डेटा से क्या काम लेते हैं?
एक तो कंपैरिजन इजी और सेकंड इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड
बिजनेस के अलावा ऑफिस से रिलेटेड कोई बात नहीं करनी। हम लोग डेटा से क्या काम लेते हैं?
हम अपने फ्यूचर में काम करना को प्लान कर सकते हैं, उसमें बेहतरी ला सकते हैं।
नहीं, एक और एक, बल्कि आजकल तो बहुत ज़्यादा एग्जांपल्स हैं इसकी। आपने कभी मैप यूज़ किया, Google map?
Knowledge improve करने के लिए होता है।
Google map use किया, उस पर आप कहते हैं कि मुझे डेस्टिनेशन यहाँ लगाते हैं, वो क्या है? डेटा है। पहले गूगल ने फ्री में दिया था, अब गूगल सेल करता है ऊबर, करीम और ऐसे फूड पांडा को, और वो आपको पता लग जाता है कि यहाँ से वो डेटा का यूज़ कर रहा है, डेटा पे चार्ज कर रहा है। इस वक्त दुनिया की सबसे जो महंगी चीज़ है और जो सबसे अच्छे बिजनेसेस हैं वो डेटा बेस पे हैं, डेटा के बेस पे। फेसबुक है, यूट्यूब है, जितना कुछ है ये सारा डेटाबेस पे। यूट्यूब पे आप चैट बनाते हैं अकाउंट, फ्री में आपको मिल जाता है, स्पेस भी मिलती है, वीडियो साइज़ लेती हैं, आप अपलोड करते हैं, जो मर्जी बोलते हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप स्टाइल करते हैं, कभी इधर से तस्वीर खींचते हैं, कभी इधर से खींचते हैं और उस पर लोड कर देते हैं। किसको क्या फ़ायदा है कि वो आपको ऐसे देखे? मतलब किसी को ज़रूरत नहीं है कि वो आपको देखे, सारी दुनिया पे वो है चैनल, यूट्यूब लाइव है। फ़ायदा क्या है कि जो रेलिवेंट लोग देखते हैं उसके बेस पे जो लोग आते हैं जिनकी वो अट्रैक्शन है जो आप प्रेजेंट कर रहे हैं, तो अगर आप स्पेशली खातून हैं तो वो क्या है कि वो आपकी तरफ फिर आप आपको ज़्यादा विजिट करते हैं, उस चीज़ को यूज़ करते हैं एडवर्टाइजर्स के लिए कि कहाँ पे किस एरिया में कौन सी चीज़ कितनी ज़्यादा देखी जा रही है, उसकी बेस पे वो एड, एड के पैसे मिलते हैं। मेंटेनेंस में भी डाटा बहुत ज़रूरी है। मेंटेनेंस का डाटा होता क्या है एक्चुअली? मेंटेनेंस में क्या क्या चीज़ डाटा प्रोड्यूस करती है? हर एक्टिविटी डाटा प्रोड्यूस कर रही है। लेट से एक ब्रेकडाउन आया, तो ब्रेकडाउन किस मशीन पे आया, किस फैकल्टी से रिलेटेड आया, उसके अंदर किस टाइप का ब्रेकडाउन था, किस पार्ट पे आया, फिर वो इंफॉर्मेशन टाइम के हवाले से भी जनरेट कर रहा होता है, कितने टाइम का था, फिर M T T R, M T B F, O E, सारा कुछ उसी एक ब्रेकडाउन या वैसे ब्रेकडाउन्स की बेसिस पे निकलता है। जितने भी सिस्टम है, एस ए पी है, ई आर पी, आप ओरेकल यूज़ कर रहे हैं,
ये
और
पी एम, पी एम भी यूज़ कर रहे हैं, उसका प्लांट मेंटेनेंस मॉड्यूल भी यूज़ कर रहे हैं,
नहीं।
तो प्लांट मेंटेनेंस किस तरह करते हैं?
और
सीबीएम की जो होती हैं वो कोई रिकॉर्डिंग लॉगिंग होती है आपकी?
चेक लिस्ट बनी हुई है उसके अलावा सॉफ्ट में रिकॉर्डिंग
सॉफ्टवेयर नहीं है, मैनुअल्स हैं।
सॉफ्ट
चलिए ये मसला हल हो जाएगा आपका। डाटा में जो स्टेप्स हैं कि आप पहले कलेक्ट करते हैं डाटा, अभी ये कौन सा डाटा वो भी दिखाएंगे और कलेक्ट किस तरह करते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। उसके बाद उसको कैटेगराइज करते हैं, लेट्स से mechanical, electrical, condition monitoring, instrumentation, civil, safety, categorization हो गई, किस लाइन का है, किस एसेट का है, किस डिपार्टमेंट का है, इसके ऊपर सेग्रीगेशन हो गई। फिर इवेलुएट करते हैं कि हमारे लिए कौन सा डाटा काम का है। फॉर एग्जांपल मशीन का कलर क्या है, क्या ये हमारे काम का डाटा है? है तो रिलेटेड डाटा है, हमारे किसी काम का नहीं है, लेकिन हो सकता है कि किसी और डिपार्टमेंट या पर्सन के काम का हो। तो हम एवेल्युएट करते हैं कि हमारे लिए डाटा टू इंफॉर्मेशन जो हमें चाहिए गोल्स को सेटिस्फाई करने के लिए, वो डाटा कौन सा है जो हमारे लिए ज़्यादा कीमती हो सकता है। फिर उसको प्रायोरिटाइज करते हैं, इसको इन्फॉर्मेशन में करते हैं, एनालाइज करते हैं और उसके ऊपर फिर एक एक्शन प्लान बनाते हैं, जिससे आपने डाटा कलेक्ट करना होता है, छोटे-छोटे प्रोजेक्ट से करते हैं, रिपीट करते हैं। इस चीज़ को हम दोबारा भी डिस्कस करेंगे। सोर्सेज ऑफ डाटा क्या हैं, ईआरपी से, एक्सेल से, डीबीएमएस से, किसी भी चीज़ से आप डाटा ले सकते हैं। और फिर डाटा को इन्फॉर्मेशन के लिए पावर बीआई और ऐसे टूल्स हैं। नाम सुना किसी ने पावर बीआई का, बिजनेस इंटेलिजेंस का, टैबलो का? अच्छा, डाटा हमारे पास इस तरह मेंटेनेंस का डाटा है, ब्रेकडाउन्स कितने आए, किस टाइप के ब्रेकडाउन थे, उनकी ड्यूरेशंस क्या थी, अप टाइम कितना था, डाउन टाइम कितना था, उससे रिलेटेड स्पेयर पार्ट कौन सा लगा, उसमें आने का टाइम कितना लगा, लीड टाइम क्या था, पैरामीटर्स कौन कौन से हैं मशीन के, स्टॉक्स क्या हैं, स्केड्यूल्स क्या हैं, इंस्पेक्शंस कौन कौन सी होती हैं, किस स्केड्यूल पे होती है, पीएम किस स्केड्यूल पे होती है, ये सारी चीज़ें डाटा प्रोड्यूस कर रही हैं। टाइम टू रिपेयर है या टाइम बिटवीन फेलियर है, रिक्विजिशंस का डाटा है, सारा का सारा ईआरपी बना ही डाटा और उसकी बेहतरी के लिए। और इस ईआरपी का बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होता है अगर आप प्रॉपरली उसको यूज़ कर रहे हैं तो। और ये डाटा सिर्फ एक चीज़ का नहीं है, डिपार्टमेंट कितने हैं, उसकी कितनी लाइंस होंगी, लाइंस के अंदर कितनी कितनी मशीन्स हैं, हर मशीन के हज़ारों लाखों पार्ट्स हैं और उन सारों के पैरामीटर्स हैं। पैरामीटर्स लाइक टेम्परेचर है, प्रेशर है, उसका नॉर्मल साउंड है, कोई भी चीज़ है, वाइब्रेशन है। तो ये सारे के सारे पैरामीटर्स अगर आप टोटल पैरामीटर लेवल पे देखें तो आप कितना ज़्यादा डाटा बन जाता है, मिलियंस ऑफ एंट्रीज बन जाती हैं।
इस इधर बना हुआ है जिस तरह एक मशीन है उसके और अगर एक हज़ार एसेट्स हैं और एक हज़ार एसेट को एक नंबर नंबर अलाट हुआ हुआ है, एसेट नंबर जिसे कहते हैं, वो किया हुआ है।
वो आपने किया हुआ है,
अगर आपने कोई भी पार्ट लेना है ना तो उसका एसेट नंबर आप ई आर पी में डालें, वो आपको हिस्ट्री बता दे कि ये कितनी दफ़ा इसके ऊपर काम हुआ है, कौन सा मटेरियल इशू हुआ है।
सिर्फ इन्वेंट्री की हद तक है, मेंटेनेंस और सी बी एम और
एक्टिविटीज़ भी उसमें रिकॉर्ड हो रही हैं कि किस किस उसमें टेक्नीशियन ने काम किया है, काम क्या हुआ है।
वो, लेकिन हम यूज़ करते नहीं, उसकी कंप्लायंस काफ़ी कम है। इवन के एस ए पी की कंप्लायंस बड़ी अच्छी अच्छी कंपनीज में नहीं है।
इधर हो गई
इधर हो रही है किसी चीज़ की?
जी
उसमें उसमें जब मटेरियल एलोकेट करते हैं ना तो फिर उसमें हम ऑपरेशन ऐड करते हैं कि वर्क ऑर्डर जब बनता है कि ऑपरेशन ऐड किया गया, एक ऑपरेशन किया कि बैरिंग चेंज, तो उसमें हम बैरिंग एलोकेट कर देते हैं।
वर्क ऑर्डर बनता है।
फिर अदर ऑपरेशन करना है कि मोटर चेंज, तो वो भी उसी में कर देते हैं, उसमें रीज़न भी ऐड करते हैं, फिर पर्सनस के नेम भी ऐड होते हैं, टाइम कंप्लीशन टाइम भी
उसमें रीज़न करते हैं, फिर ठीक है,
वर्क ऑर्डर तो मुकम्मल होने के बाद
आता है, ये चीज़ें हो रही हैं।
चलें वेरी गुड, फिर तो अच्छी बात है। तो इसका एनालिसिस करने के लिए अब आपने इतना ज़्यादा काम कर लिया है, इसके एनालिसिस करने के लिए कोर्स के बिल्कुल एंड पे थर्ड डे पे हम लोग एक प्रैक्टिस करेंगे बी आई के ऊपर, बिजनेस इंटेलिजेंस टूल के ऊपर। आप उस डाटा को किसी बी आई को किसी भी डाटा सोर्स के साथ कनेक्ट करें और उसके ऊपर फिर क्लिक्स पे सिलेक्ट करेंगे। लेट से आप देखना चाहते हैं कि इस कंप्रेसर के ऊपर तीन साल पे कितना खर्चा आया या कितने कार्ड्स हुए, या तीन साल पे इस यूज़र ने कितनी देर काम किया, तो आप तीन क्लिक्स करेंगे तो आपको बता देगा। एनालिसिस का टूल है, उससे आपके डिसीजन बहुत अच्छे हो जाते हैं। हर जगह की अलहदा हैं, लेट से कुछ स्किल्स एरोप्लेन के अंदर हैं, कुछ इंडस्ट्री में हैं, कुछ फूड चेन में हैं। कैमरा को ऑपरेट करना भी एक स्किल है। इंडस्ट्री में कौन कौन सी स्किल्स हैं? Electrical, mechanical, fabrication, fitting, analysis, planning, automate, welding, इस तरह की स्किल्स और बहुत ढेर सारी है। अकाउंट्स की स्किल है, स्टोर मैनेजमेंट की स्किल है। अगर हम लोगों को प्रॉब्लम कोई आ रहा है और डेटा से देखते हैं, लेट्स से हमारे ब्रेकडाउन बढ़ रहे हैं, तो हम देखेंगे किस टाइप के ब्रेकडाउन बढ़ रहे हैं, ये भी पता लग जाएगा ना डेटा से, उसी डेटा से पता लग जाएगा। उस ब्रेकडाउन की टाइप अगर बढ़ रही है तो उसमें कोई डिपार्टमेंट जो इन्वॉल्व है उसके कॉजेज़ हो सकते हैं, या स्किल नहीं है, या उनके पास टूल बेहतर नहीं है, या वो ठीक तरह काम नहीं कर रहे। ठीक तरह काम नहीं कर रहे तो क्या करेंगे? डांटेंगे, Training करवाएंगे या निकाल देंगे, Training करवाएंगे। स्किल्स नहीं है या उनके पास सही टूल्स नहीं है तो क्या करेंगे? टूल्स की रिक्विजिशन करेंगे। और क्या वजह हो सकती है किसी एक ब्रेकडाउन की?
उसमें फिर मशीन की भी हम देखते हैं कि मशीन में तो कोई प्रॉब्लम ये कंपलसरी नहीं है कि मैन।
मशीन के प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम लोग बैठे हैं। अब ब्रेकडाउन आ गया, आना नहीं चाहिए था, उसके लिए क्या क्या कॉजेज़ हैं? आप एक ब्रेकडाउन क्यों आता है, क्या क्या वजूहात हो सकती हैं?
टाइमली जो शेड्यूल बना हुआ है उसके मुताबिक मेंटेनेंस ना करें।
ठीक है, एक कॉज हो गया। और
टाइम काम
कंडीशन मॉनिटरिंग सही नहीं हो पा रही, हम मॉनिटर सही नहीं कर पा रहे।
ठीक है, और
ऑपरेशनल मिस्टेक भी हो सकती है।
ऑपरेशनल मिस्टेक हो सकती है, जान के भी किया जा सकता है, होता है कभी?
नहीं जान के तो नहीं, लेकिन ये है कि वो अनफॉर्चुनेटली हो जाए।
बिल्कुल वाकयात होते हैं। ओवर टाइम के पीछे, ओवर टाइम के पीछे लोग क-, काफ़ी कुछ कर जाते होते हैं।
नहीं होते हैं, ह्यूमन एरर होता है।
इंग्लिश में ना सर टाइम पीरियड कम हो मेंटेनेंस का, प्रेशर की वजह से काम प्रॉपर ना हो सके।
आप देखें, पता है ये बड़ा एक अजीब सा कल्चर है यहाँ का, पता नहीं है नहीं बाकी बहुत जगह पे बंदे को वो टाइम नहीं मिलेगा ना, वो पेचकस डाल के ना मशीन को रोक देगा। अब उसको नहीं पता कि वो कितने लाखों का नुकसान कर रहा है, क्या कर रहा है। मतलब उससे उस अपने दो हज़ार रुपया या चार हज़ार रुपया जो चाहिए वो उसे चाहिए, उसने पूरे करके जाने किसी तरह। अगर लेट से वो आपने इतने अच्छे चेक्स रखे हैं वो नहीं कर सकता, वो काम आहिस्ता कर देगा। <laughs> हमने सिखाया है। वो कहते हैं लुक बिजी डू नथिंग। बड़े ऑपरेटर्स ऐसे हैं कि वो जो उनसे ना आंख दूसरे को इशारा मारते हैं, आज हमने ओवर टाइम बनाना है, ईद करीब आ रही है। तो इन
लेकिन सर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ये ट्रेंड नहीं है कि ओवर टाइम लगाने में पेचकस डाला जाए। वैसे कोई ब्रेक डाउन होता है।
नहीं, वो आपने पकड़ा नहीं होगा, हम सारे एक जैसे ही हैं।
हाँ जी।
हम मतलब हमारा ओवरऑल कल्चर ऐसा है। वो कहते हैं कि जिसको मौका नहीं, नहीं मिलता वो शरीफ है। तो अब आपने मौके नहीं देने तो आप अच्छी मैनेजमेंट वाले हो जाएंगे। अच्छा, जिस तरह ये बात हो रही थी कि स्किल्स, हमारे यहाँ स्किल्स को कोई भी नहीं देखता। प्रॉब्लम आ रही है, आ रही है, अच्छा सर डांट सुनेंगे, मीटिंग होगी, अच्छा ये मसले आ रहे हैं, ब्रेकडाउन बढ़ रहे हैं, डांट सुनेंगे, ये करना है, ये करना है, अब वापस आ जाएंगे। कॉज नहीं देखते कि वो किस वजह से ब्रेकडाउन आ रहे हैं, बार बार आ रहे हैं, या इलेक्ट्रिकल के टोटल ब्रेकडाउन बढ़ रहे हैं, या मैकेनिकल के बढ़ रहे हैं, या टेम्परेचर के इश्यूज आ रहे हैं। आपकी पी एम सेवन प्रोबेबली वहाँ पे टेम्परेचर का इशू होगा, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी, डेफिनेटली ब्रेकडाउन ज़्यादा आएंगे। तो क्या हमारे ऐसे चेक्स होते हैं कि हम ब्रेकडाउन का डाटा देखें और कहें जी ये इन्वायरमेंटली इम्पोज्ड ब्रेकडाउन्स हैं, इसके लिए हमें ये करना पड़ेगा? नहीं करते, डाटा को एनालाइज नहीं करते ना हम लोग। तो डाटा को एनालाइज नहीं करेंगे, डाटा तो बहुत ज़्यादा होता है, मिलियंस ऑफ एंट्रीज हैं, उससे आपने अपनी इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करेंगे तो ही आप अच्छा डिपार्टमेंट कर सकते हैं। तो आज हमने जो चीज़ें टोटल सारी सीखी हैं उनमें सबसे इम्पॉर्टेंट था टाइम मैनेजमेंट, उसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट क्या थी, स्केड्यूलिंग, तीसरी चीज़ हमने सीखी है वो है डेटा मैनेजमेंट।